तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आप ही के अपने यूट्यूब चैनल पर दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों HPSSC Hamirpur की तरफ से आज कुछ प्रेस नोट जारी किया गया है, जिसमें कुछ पोस्ट कोड और इनके एग्जामिनेशन की डेट और इनका स्केड्यूल जारी किया गया है। तो देख लेते हैं कौन से एग्जामिनेशन कब तक कब डेट है। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अगर अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर देना। अगर आप चाहें तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। तो देख लेते हैं सबसे पहले, तो आप देख सकते हैं असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल, इसका एग्जामिनेशन है इकतीस अक्टूबर को मॉर्निंग सेशन में। नेक्स्ट is hostel warden, इसका भी इकतीस अक्टूबर को इवनिंग सेशन में है। Next is JE electrical thirteenth November morning session. Next is mining inspector thirteenth November evening session. Next is data entry operator fourteenth November morning session. Fireman fourteenth November morning session evening session. Next is development officer twenty first November morning session. Next is supervisor for state emergency operation centre, इसका है ट्वेंटी फर्स्ट को इवनिंग सेशन में नवंबर मंथ में। लैंग्वेज टीचर का है एलटी का आ गया है ट्वेंटी एट्थ नवंबर को morning session. Stenotypist twenty eighth November evening session. Press दफ्तरी पाँच दिसंबर को है मॉर्निंग सेशन में। वहीं पे एक प्रेस दफ्तरी का आप देख सकते हैं अलग अलग पोस्ट कोड है आठ सौ अस्सी और नौ सौ इक्कीस आप देख सकते हैं। नौ सौ इक्कीस का है इवनिंग सेशन में पाँच दिसंबर के दिन ही। इसके अलावा लो ऑफिसर आठ सौ एक और नौ सौ चार, जो आठ सौ एक वाला है वो ग्यारह दिसंबर को मॉर्निंग सेशन में है और जो बेसिकली आपका नाइन जीरो फोर है वो इवनिंग सेशन में इलेवेंथ ऑफ दिसंबर को। Next is clerical nine one eight twelfth December. Next is nine one one hostel superintendent twelfth December evening session. Next is nine zero three J O A I T junior officer I T, तो ये नाइनटीन दिसंबर को मॉर्निंग सेशन में है। और आखिरी है एट नाइन्टी फाइव बी कीपर, ये है नाइनटीन दिसंबर इवनिंग सेशन। तो आप देख सकते हैं ये इनके पोस्ट कोड है, ये नेम ऑफ पोस्ट और डेट ऑफ एग्जामिनेशन। अगर आपके किसी भी फ्रेंड का ये इनमें से कोई एग्जामिनेशन है तो प्लीज़ यार उनके साथ आप चाहें तो इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। जो भी एप्लीकेशन, जो भी एडमिट कार्ड है साफ लिखा गया है पंद्रह दिन पहले उपलब्ध हो जाएंगे, तो आप वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं H P S S B dot H B dot G O V dot in के ऊपर। जितेंद्र कंवर जी जो कि सचिव हैं to Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur, उनकी तरफ से ये प्रेस नोट जारी किया गया है। अभी आ जाते हैं एक और नोटिफिकेशन की तरफ। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, आपको पढ़ के थोड़ा सा अजीब भी लगेगा। तो चलिए बात करते हैं इस नोटिफिकेशन की। आज ही के दिन का नोटिफिकेशन है फिफ्टीन सितंबर का, सचिव जो है HPSSC Hamirpur के जितेंद्र कंवर जी, इनकी तरफ से जारी किया गया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे HPSSC Hamirpur ने छः पोस्ट निकाली थी, ठीक है, जनरल स्पोर्ट्स कैटेगरी के लिए, ठीक है, किसकी, लैब असिस्टेंट की, ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस, जिसका पोस्ट कोड था nine zero four nine zero eight. तो बेसिकली यहाँ पे क्या हुआ, two seven six five application ठीक है, रिसीव हुए। बट उसमें से क्या था, सिर्फ 2753 एप्लीकेशन ऐसे थे जो रिजेक्ट हो गए, तो बचे कितने, 12। अब जो 12 एप्लीकेशन बचे, तो जब उनको आप देख सकते हैं, इनको डायरेक्टली, इनका कोई रिटन टेस्ट नहीं हुआ, इनको डायरेक्टली 15 मार्क्स के इवैल्यूएशन के लिए बुला लिया गया, क्योंकि 6 पोस्ट और 12 कैंडिडेट है, तो इनको वैसे ही छः, वैसे जनरली क्या रहता है, तीन साढ़े तीन गुना रहता है, तो इनको पहले छः गुना छः का टू मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन ऑफ 2 मिल गए कैंडिडेट, 12 कैंडिडेट इनको मिल गए। अब जब इन 12 कैंडिडेट को बुलाया गया और जब इनका स्क्रूटनी किया गया डॉक्यूमेंट का, तो एक भी ऐसा कैंडिडेट जहाँ पे फिट नहीं बैठा, तो क्या हुआ, यहाँ पे जितनी भी 6 की 6 वैकेंसी थी वो रह गई वेकेंट। तो अब देख सकते हैं किसी किसी डिपार्टमेंट में हम देखते हैं कि पोस्ट खाली रह जाती है, और कोई कोई डिपार्टमेंट में आप देख सकते हो कैसे जी ओ I T का मामला कोर्ट कचहरियों तक चला जा चुका है। तो it is also a big irony. चलिए मूव करते हैं अभी नेक्स्ट नोटिफिकेशन की तरफ। ये आखिरी नोटिफिकेशन है, तो ये फाइनली रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। तो आप देख सकते हैं किस चीज़ का रिजल्ट है। So it is for the post of, post code आप देख सकते हैं 651 female health worker on contract basis. तो P H W female health worker का पेपर था ये, उसका फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया, आप देख सकते हैं। Based on the merit of written test held on this 622 candidates were called for evaluation. तो इनका इवैल्यूएशन हुआ था, ठीक है, तो ये हुआ था 5 और 7 और 11 नवंबर के दिन, ठीक है। तो आप, आप देख सकते हैं पोस्ट कोड 651 का ये रिजल्ट फाइनली डिक्लेयर कर दिया गया। 2018 को आप देख सकते हैं ये रिटन ऑब्जेक्टिव टेस्ट हुआ था, कितने लंबे टाइम के बाद ये फाइनली रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है, ठीक है। तो बहुत से कैंडिडेट पूछ भी रहे थे कि सर कब आएगा रिजल्ट, कब आएगा। मैंने कहा था संयम रखिए, जैसे ही रिजल्ट आएगा I will definitely share all the things with you. और वैकेंसी भी देख सकते हो आप, इसमें अच्छी खासी वैकेंसी थी, 205 पोस्ट थी, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं कौन कौन से कैंडिडेट्स हैं यहाँ पे, इनके नेम, रोल नंबर आप देख सकते हैं दे रखे हैं, और इवन कितने मार्क्स इनका सिक्योर हुआ है वो भी देख सकते हैं। जो तो ये लगभग आप देख सकते हैं 20 कितने कैंडिडेट्स हैं यहाँ पे, 202 कैंडिडेट्स हैं। तो टोटल 3 पोस्ट थी वो वैकेंट रह चुकी हैं, जिसमें से O B C W F F 1 और S C bird of freedom fighter 2 vacant seats हैं वो वैकेंट रह गई। तो 205 में से दो सौ तीन, सॉरी तीन सीट वैकेंट रह गई हैं। तो हो सकता है जब नेक्स्ट टाइम कभी भी नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें इनको इंक्लूड कर दिया जाए। तो ये जो सेक्रेटरी है उनकी तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो यार प्लीज़ कमेंट सेक्शन में येस लिख देना, या फिर जो हमारा टेलीग्राम चैनल है टेलीग्राम पे जाना, वहाँ पे सर्च करना Street Study, सेम स्पेलिंग है, सिंपल स्पेलिंग है यार, इतने सिंपल स्पेलिंग है, आप इजीली सर्च कर सकते हो और ज्वाइन हो सकते हो। वहाँ पे मैं इसको पीडीएफ को अपलोड कर दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। बड़ा कमेंट सेक्शन में जरूर येस लिखोगे तभी मैं इसको अपलोड करूँगा, अदरवाइज़ मेरा अपलोड करने का वहाँ पे कोई फ़ायदा नहीं रहता है। तो चलिए दोस्तों, अपना कीमती समय मुझे देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much and wish you a very very good luck and bye bye for now.